Welcome to my channel SK knowledge class. दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा 14 फरवरी के लिए math ka objective question, जो कि दोस्तों इससे आपको बहुत लड़ेगा, ठीक ना, और बहुत चीज़ आपको सीखने को भी मिलेगा। और दोस्तों मैथ है, जब तक हल नहीं करिएगा तो ऑब्जेक्टिव का ऑप्शन कैसे निकालिएगा, ठीक। इसलिए दोस्तों मैथ को हल करना पड़ेगा, तो ध्यान से देखिएगा दोस्तों, इससे बाहर एक भी नहीं आएगा दोस्तों। हो सकता है अंक चेंज कर देगा लेकिन सवाल वही रहेगा दोस्तों, ठीक ना। चलिए दोस्तों हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा के ऑल कर लीजिए। सवाल है आपका पहला, यदि अल्फा कोमा बीटा बहुपद x square plus four x plus one के शून्यक है तो वन बटे अल्फा प्लस वन बटे बीटा बराबर, ठीक। दोस्तों क्या कर रहा है निकालने, वन बटे अल्फा प्लस वन बटे बीटा, ठीक। तो दोस्तों यहाँ क्या हो जाएगा, अल्फा इंटू बीटा लघुत्तम आ जाएगा, ठीक, क्योंकि यहाँ भिन्न का जोड़ हो रहा है ना। अल्फा से भाग देंगे अल्फा कट जाएगा, बचा बीटा, बीटा गुना एक बीटा हो जाएगा प्लस, फिर बीटा से भाग देंगे बीटा कट जाएगा, बचा अल्फा, अल्फा गुना एक अल्फा हो जाएगा, या इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं अल्फा प्लस बीटा बटे अल्फा इंटू बीटा। अब दोस्तों अल्फा प्लस बीटा का सूत्र क्या होता है, माइनस बी बाय ए बटे अल्फा इंटू बीटा का क्या होता है, सी बाय ए। देखिए नीचे वाला ए नीचे वाला ए कट गया, क्या बचा, माइनस बी बटे सी बचा, ठीक। अब देखिए दोस्तों माइनस बी बाय सी, यहाँ एक्स स्क्वायर का गुणांक ए होता है, एक्स का गुणांक बी होता है और अचर पद सी होता है, आप लोगों को पता होगा। तो दोस्तों माइनस बी, बी की जगह क्या है, चार है, माइनस लगा है तो माइनस लगाएंगे, बटे सी, सी की जगह क्या है दोस्तों वन, यानी कि क्या हुआ माइनस चार ही हुआ, माइनस चार आपका आंसर हो गया दोस्तों, जो कि ऑप्शन सी में है, ठीक। अब यहाँ बेसी से बेसी क्या करेगा, अंक चेंज करेगा दोस्तों, नियम तो यही रहेगा, इसलिए कहता हूँ दोस्तों मैथमेटिक्स है, नियम सीखना जरूरी है, ठीक। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट सवाल है आपका कि cos theta into cosec theta बराबर। अब देखिए दोस्तों cos theta into cosec, cosec को हम लोग लिख सकते हैं वन बटे साइन थीटा, ठीक। अब देखिए कोस गुना एक क्या हो जाएगा, कोसे थीटा होगा बटे साइन थीटा, ठीक। ध्यान से समझिएगा, कोस बटे साइन सूत्र होता है कोट थीटा, याद रखिएगा कोस बटे साइन क्या होता है कोट, वही साइन ऊपर रहता कोस नीचे रहता तब टेन होता। तो यहाँ क्या आ गया कोट थीटा, कोट थीटा जो कि ऑप्शन बी में है, ठीक। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लीजिए दोस्तों। नेक्स्ट सवाल है आपका यदि बहुपद x square plus a x minus b के शून्यक एक दूसरे के व्युत्क्रम हो तो b बराबर। अब दोस्तों शून्यक क्या होता है द्विघात बहुपद का? अल्फा और बीटा होता है, यही ना होता है। ये कह रहा है एक दूसरा का व्युत्क्रम है, यानी कि दोस्तों अल्फा बराबर लिखेंगे वन बटे बीटा, इसका व्युत्क्रम हुआ ही, उल्टा हुआ तो व्युत्क्रम हुआ। अब इधर आएगा तो गुना हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा दोस्तों अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या बचेगा वन। देखिए भगाम है ना, इससे आएगा तो इधर गुना होगा ना। अब अल्फा इंटू बीटा का सूत्र होता है सी बाय ए बराबर वन। अब देखिए दोस्तों यहाँ सी है, सी के जगह क्या है माइनस बी, माइनस बी यहाँ बराबर देना है बटे ए, ए के जगह नहीं कुछ तो वन है, अब बराबर में ई भी वन है दोस्तों यहाँ। अब बी बराबर ई माइनस उधर चले जाएगा, बी बराबर क्या निकल गया माइनस वन निकला, बी का मान क्या निकला माइनस वन, यानी कि सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट सवाल है आपका समीकरण b x square plus b x plus c बराबर जीरो का विवेचक है। विवेचक निकालना है दोस्तों। यहाँ देखिए ए बराबर हमको क्या दिया है बी है, उसके बाद अब बी बराबर क्या दिया है बी ए है, ठीक, उसके बाद सी बराबर क्या है सी है। तो दोस्तों विवेचक यानी कि डी निकालना है, डी बराबर सूत्र होता है b square minus four a c. अब देखिए दोस्तों बी स्क्वायर, बी के जगह क्या है बी है, बी का square minus four into a c, a के जगह क्या है बी, उसके बाद सी, सी के जगह क्या है सी। क्या निकला दोस्तों b square minus four b c, four b c. अभी ऑप्शन देखिए कहाँ पर है दोस्तों, तो ये ऑप्शन आपका सी नंबर हो जाएगा, सी, सी आपका आंसर हो गया। ठीक, इस प्रकार बनाना है, बेसिस बेसिस में अंक चेंज करेगा और क्या करेगा दोस्तों, नियम वही रहेगा। आप लोग नियम सीख लीजिए, आप लोग तोड़ फोड़ कर दीजिएगा एग्जाम में, हमें पता है। ठीक, चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों। आप लोग पढ़ते नहीं है, ठीक ना, इसलिए आप लोग से मैथ नहीं बनता है, पढ़िए दोस्तों। ठीक, जब आउट होगा क्वेश्चन तो हम डालेंगे, टेंशन मत लीजिए। ठीक, आपका पाँच नंबर का सवाल है, यदि किसी द्विघात बहुपद पी एक्स बराबर two x square plus five x minus बारह के शून्यक अल्फा बीटा हो तो अल्फा प्लस बीटा का मान का निकालने। देखिए दोस्तों अल्फा प्लस बीटा, इसका सूत्र होता है माइनस बी बाय ए, सूत्र याद रखिएगा। अब दोस्तों आपको तो पता है एक्स स्क्वायर का गुणांक ए होता है, एक्स का गुणांक बी होता है, अचर पद सी होता है, मालूम होना चाहिए। माइनस लगा दिए दोस्तों बी, बी की जगह क्या है पाँच है, बटे ए, ए की जगह क्या है दो, माइनस पाँच बटे दो, जो कि ऑप्शन बी में है। देखिए कितना आसान तरीका से बन गया दोस्तों। सूत्र अगर मालूम रहेगा ना तो आप लोग भी बना लीजिएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल है समांतर श्रेणी पाँच कोमा आठ कोमा ग्यारह कोमा डॉट डॉट का कौन सा पद तीन सौ तिरासी है। कह रहा कौन सा पद तीन सौ तिरासी, यानी कि एन निकालना है दोस्तों, एन बराबर वन।
दोस्तों प्रथम पद यानी कि ए, ए क्या हो जाएगा पाँच, उसके बाद डी सार्व अंतर क्या होगा, दूसरा पद में से पहला पद घटाएंगे आठ घटा पाँच कितना तीन निकलेगा। और दोस्तों टी एन बराबर इसको बैठा देंगे तीन सौ तिरासी और हमें दोस्तों एन निकालना है, एन बराबर वाट। सूत्र होता है टी एन बराबर दोस्तों A plus N minus one into D. अब देखिए दोस्तों टी एन, टी एन की जगह हमें कितना रखना है दोस्तों तीन सौ तिरासी बराबर ए, ए की जगह पाँच plus N minus one into D, D की जगह कितना है दोस्तों तीन है। ठीक, ध्यान से हल करना है इसको दोस्तों। अब देखिए तीन सौ तिरासी बराबर पाँच प्लस तीन गुना एन, तीन एन घटा तीन एका तीन, ब्रैकेट में एन माइनस वन है ना, ये तीन दोनों से गुना होगा। ठीक, अब देखिए क्या आ गया, तीन सौ तिरासी बराबर पाँच में से तीन घटेगा दो बचेगा प्लस तीन एन, तीन एन। अभी क्या होगा, ई इधर आके घट जाएगा, तीन सौ तिरासी माइनस दो बराबर थ्री एन। अभी बच जाएगा दोस्तों तीन सौ इक्यासी बराबर तीन एन। अब कटाइए तीन से, तीन एका तीन, तीन दूनी छः, दो वहाँ चले गया, सात तिया इक्कीस, यानी कि दोस्तों एन का मान क्या निकल गया एक सौ सत्ताईस। ठीक, जो कि ऑप्शन यहाँ डी में है। ठीक, अब इसमें बेसी बेसी क्या करेगा दोस्तों, अंक चेंज करेगा, नियम तो यही रहेगा जैसे हम हल किए हैं। ठीक, तो ध्यान से अगर वीडियो देखे होंगे आप तो समझ गए होंगे। ठीक, चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं हम। नेक्स्ट सवाल है आपका दो सेक स्क्वायर तिरपन डिग्री माइनस दो कोट स्क्वायर सैंतीस डिग्री का मान है। दोस्तों ये दोनों मिला के अगर नब्बे पुर जाए ना, एगो कुछ चेंज कर देना है दोस्तों, पुर जाएगा नब्बे। देखिए तिरपन और सैंतीस नब्बे पुर जाएगा। तो क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले दो कॉमन लेंगे, दोनों में देखिए दो मिल रहा है, कॉमन ले लेंगे, बचेगा सेक स्क्वायर तिरपन डिग्री माइनस कोट स्क्वायर सैंतीस डिग्री। ठीक, अब क्या करना है दोस्तों, दो सेक स्क्वायर तिरपन डिग्री माइनस कोट स्क्वायर सैंतीस डिग्री को क्या लिखेंगे, नब्बे डिग्री घटा तिरपन डिग्री। देखिए दोस्तों नब्बे में से तिरपन घटाएंगे तो सैंतीस बच जाएगा। ठीक, अब दोस्तों एक सूत्र होता है, याद रखिएगा आप लोग, पहले इसको लिख लेते हैं, तो सेक स्क्वायर तिरपन डिग्री माइनस कोट नब्बे डिग्री घटा थीटा क्या होता है, टेन थीटा होता है, टेन थीटा, थीटा की जगह कितना है तिरपन डिग्री, स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा देना है। ठीक, अब देखिए दोस्तों कि दो एक और सूत्र होता है sec square theta minus tan square theta बराबर वन। अब थीटा के जगह तो सेम मिल रहा है तो ये थीटे हो गया। ठीक, खाली याद रखना है sec square theta minus tan square theta बराबर वन होता है, दो एका दो। अब कहाँ पे है दो, ऑप्शन डी में है। ठीक, चलिए नेक्स्ट सवाल देख लीजिए दोस्तों। नेक्स्ट सवाल है एक थैले में चार सफेद, छह लाल, सात काली और तीन नीली है। एक गेंद यादृच्छिक छाया निकाली जाती है, इसके सफेद होने की परीक्षता क्या है। दोस्तों यहाँ ध्यान देना है, सफेद होने की मांग रहा है। कुल गेंद कितना है इसमें दोस्तों, कुल संभव परिणाम कितना है दोस्तों, चार प्लस छः प्लस सात प्लस तीन, टोटल परिणाम है, जोड़ देना है दोस्तों, सात तीन दस तो सोलह, चार बीस। अब हमें कह रहा है कि सफेद होने की परीक्षा, सफेद कितना है, सफेद गेंद कितना है दोस्तों, सफेद गेंद यहाँ देखिए चार है। यही सफेद गेंद होने की परीक्षा मांग रहा है ना, लिखेंगे सफेद गेंद होने की प्रायिकता। ठीक, तो सफेद गेंद कितना है, चार है, तो इसको ऊपर रखेंगे। टोटल गेंद कितना है, बीस है, नीचे कर देंगे, चार एक चार, चार पाँच छः बीस, क्या निकला एक बटे पाँच, एक बटे पाँच जो कि ऑप्शन डी है। ठीक, चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट सवाल है आपका कि कोस साठ डिग्री इंटू कोस तीस डिग्री माइनस साइन साठ डिग्री इंटू साइन तीस डिग्री का मान होगा। दोस्तों कोस साठ, कोस साठ का मान होता है एक बटे दो गुना कोस तीस, कोस तीस का मान होता है रूट तीन बटे दो माइनस साइन साठ, साइन साठ का होता है रूट तीन बटे दो इंटू साइन तीस, साइन तीस का होता है एक बटे दो। अभी क्या हो जाएगा दोस्तों, देखिए रूट तीन गुना एक रूट तीन बटे दो दूनी चार माइनस रूट तीन गुना एक रूट तीन बटे दो दूनी चार, माइनस प्लस कट गया, क्या बचा जीरो, जो कि ऑप्शन ए में है। ठीक, चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों आपका कि बिंदु दो कोमा माइनस पाँच किस चतुर्थांश में स्थित है। अब दोस्तों थोड़ा चतुर्थांश को समझ लीजिए। ऐसे ग्राफ होता है दोस्तों, ये एक्स अक्ष होता है, ये वाई अक्ष। ठीक, अब दोस्तों एक्स अक्ष ये होता है प्रथम, याद रखिएगा, ये होता है द्वितीय, ठीक, ये होता है तृतीय, ये होता है चतुर्थ, ठीक। प्रथम में होता है प्लस प्लस, द्वितीय में होता है माइनस प्लस, तृतीय में होता है माइनस माइनस, चतुर्थ में होता है दोस्तों प्लस माइनस, ठीक। इस पॉइंट को याद रखिएगा। अब यहाँ अंक हमको नहीं देखना है, देखना है चिन्ह देखना है। तो दो के आगे क्या है ना कुछ तो प्लस है, पाँच के आगे क्या है माइनस, यानी कि प्लस माइनस चिन्ह है। तो प्लस माइनस प्लस माइनस किस में आता है, चतुर्थ में आता है, यानी कि डी हो जाएगा, ठीक। सिर्फ इस ग्राफ को आप लोग कॉपी पर लिख लीजिए दोस्तों, जैसे हम लिखे हैं इसी पॉइंट को याद रखना है बस। अंक कुछ हो लिखे उससे कोई मतलब नहीं है, सिर्फ चिन्ह देखना है, ठीक। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों कि मूल बिंदु माइनस पाँच कोमा पाँच की दूरी क्या है। दोस्तों मूल बिंदु से दिया रहे ना, तो सिर्फ मूल बिंदु से एक सूत्र होता है एक्स प्लस वाई इसका होल स्क्वायर अंडर रूट, ठीक। ये हो गया एक्स, ये हो गया वाई, यानी कि माइनस पाँच का स्क्वायर प्लस पाँच का स्क्वायर अंडर रूट, ठीक। माइनस पाँच का स्क्वायर प्लस पच्चीस हो जाएगा, प्लस पाँच का स्क्वायर भी पच्चीस हो जाएगा, अंडर रूट पच्चीस पच्चीस क्या हो जाएगा पचास, पचास का वर्गमूल क्या निकलेगा पाँच रूट दो, क्योंकि पचास को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं पाँच गुना पाँच गुना दो, पचे पच्चीस, दो को पाँच मिलके एगो रूट से बाहर निकलता है ना, दो नहीं निकलेगा। इसमें मात्रक या इकाई लगा सकते हैं, यानी कि बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। याद रखिएगा जब मूल बिंदु से रहे तब ऐसे करना है, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट सवाल है आपका, यदि एक वृत्त की परिधि आठ पाई है तो इसका क्षेत्रफल है। वृत्त का परिधि दिया है, उससे हमें क्षेत्रफल निकालना है, तो ऑप्शन पाइए में है तो दोस्तों आसान है, पाइए में छोड़ देंगे। वृत्त का परिधि कितना दिया है आठ पाई। वृत्त की परिधि का सूत्र होता है टू पाई आर बराबर आठ पाई। देखिए पाई पाई कट गया, दो से चार बड़े में कट जाएगा, यानी कि आर बराबर क्या बचा चार। अब वृत्त का त्रिज्या हमें मालूम हो गया तो वृत्त का क्षेत्रफल भी निकाल देंगे। वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर, तो पाई की जगह पाई रहेगा, आर आर क्या है चार, चार का स्क्वायर, ठीक, चार का स्क्वायर क्या होगा सोलह पाई, इसमें सी एम स्क्वायर लगता है दोस्तों, सोलह पाई कहाँ पे है बी में है, बी आपका आंसर हो गया। तो दोस्तों इस प्रकार आपको बनाना है, कहीं भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं दोस्तों। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा के ऑल कर लीजिए।